प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो जी आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ Bihar state power holding company limited BSPHCL के तरफ से एक रिक्रूटमेंट नोटिस यहाँ पे जो है जारी किया गया है, जिसमें डायरेक्ट इंटरव्यू बेसिस पे होने वाला है और ये जॉब जो है कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे आपका होने वाला है, कॉन्ट्रैक्चुअल आपका जॉब होने वाला है, ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो इसमें जो है एक सीट जो है आपका होने वाला है, जो कि G M H R and administration का जो है यहाँ पे सीटें होने वाली है, जिसके लिए इंटरव्यू जो है 16 अक्टूबर को यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा तीन बजे, जो कि BSPHCL में आपका विद्युत भवन जवाहरलाल नेहरू मार्ग पटना में आपका होने वाला है। तो एप्लीकेशन का फॉर्मेट और डिटेल्स के लिए जो है आप कंपनी के वेबसाइट पे आप विजिट कर लें, वहाँ पे जो है आपको मिल जाएगा। बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा इस वैकेंसी से रिलेटेड, या फिर आपका अगर कोई सवाल है तो comment करके बताइएगा। उसके बाद अगला यहाँ पे यहाँ पे दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि सीतामढ़ी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी SIT में जो है आपका वैकेंसी अनाउंसमेंट किया गया है। ये वैकेंसी अनाउंसमेंट जो है आपका NATS के ऊपर अगर आपने इनरोलमेंट कर रखा है तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, जो कि नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम आपका होता है, जो कि 24-25 के लिए आपका होने वाला है अंडर MHRD के अंतर्गत। तो यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशंस और कितने सीट्स हैं वो यहाँ पे देखिए, civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, computer science engineering. तो चार ब्रांच है, बीटेक क्वालिफिकेशन चाहिए, चार सीटें हैं, यानी एक ब्रांच में एक सीट आपका दिया गया है, जिसमें आपको पर महीना जो स्टाइपेंड यानी जो सैलरी दिया जाएगा वो आपका दस हज़ार सॉरी पंद्रह हज़ार आपको दिया जाएगा। Civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, computer science engineering जो कि डिप्लोमा पे है, इसमें भी चार सीट है, हर ब्रांच में एक एक सीट है, इसमें दस हज़ार आपको जो है स्टाइपेंड दिया जाएगा। Library science graduate in library science में एक सीट है, पंद्रह हज़ार आपको जो है स्टाइपेंड यहाँ पे दिया जाएगा। तो इसमें आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो डायरेक्ट इंटरव्यू बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इंटरव्यू जो है चौबीस अक्टूबर को यहाँ पे लिया जाएगा, है ना। इंटरव्यू जो है आपका चौबीस अक्टूबर को यहाँ पे लिया जाएगा। ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है कि चौबीस अक्टूबर को जो है यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है।
ओके, बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने तमाम साथियों के साथ इसे शेयर ज़रूर करिए, ठीक है। चलिए एक और अपडेट है वो भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। यहाँ पे जो अगला अपडेट यहाँ पे दिया गया है वो दिया गया है शिक्षक ट्रांसफ़र का ए टू जेड गृह पंचायत और गृह नगर निकाय में शिक्षकों का नहीं होगा ट्रांसफ़र, प्रतिनियुक्ति पर भी रोक, <clears throat> है ना, जो प्रतिनियुक्ति है उस पर भी रोक लगा दिया गया है। शिक्षकों की ट्रांसफ़र नीति घोषित, दस विकल्प देने होंगे, दिसंबर में पोस्टिंग, पाँच साल बाद फिर से तबादला, यानी पाँच मतलब दिसंबर में पोस्टिंग होगा और पाँच साल बाद जो है इसकी तबादला भी हो जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है शिक्षक शिक्षा विभाग ने जो है 3.85 लाख शिक्षकों के ट्रांसफ़र नीति घोषित कर दी है। ये वे शिक्षक हैं जो सक्षमता परीक्षा पास कर चुके हैं और जिनकी बीपीएससी से नियुक्ति हुई है। इनमें विशिष्ट शिक्षक भी हैं जिन नियोजित शिक्षकों में सक्षमता परीक्षा पास नहीं की है, उन्हें ट्रांसफ़र नीति के लाभ नहीं मिलेंगे। उनकी संख्या जो है 1.8 लाख है। ट्रांसफ़र के लिए शिक्षकों को ई शिक्षा कोष पोर्टल पर आवेदन करना होगा। उन्हें 10 विकल्प देने होंगे। विकल्पों के आधार पर शिक्षकों के जो है ट्रांसफ़र कर दिसंबर में उनकी पोस्टिंग की जाएगी। जिन शिक्षकों ने ट्रांसफ़र के लिए फिजिकल डॉक्यूमेंट जमा किए हैं उन्हें भी ऑनलाइन आवेदन करना होगा। शिक्षकों की पोस्टिंग पाँच साल के लिए होगी, पाँच साल बाद फिर से इनका तबादला होगा। दिव्यांग और बीमार शिक्षकों का जो है पाँच साल से पहले भी तबादला हो सकता है। सोमवार को यह जानकारी शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने दी। यहाँ पे आपका जो है गंभीर प्राथमिकता गंभीर रोग और दिव्यांग शिक्षकों के लिए दिया गया है और भी कई सारे चीज़ें दिए गए हैं, मतलब बदलाव जो है यहाँ पे लाए जा रहे हैं। अब ये कितने दिन तक बदलाव रहते हैं ये देखने वाली चीज़ें होने वाली है। तो बाकी इस आर्टिकल से आपको क्या बेनिफिट्स होता है या कैसा लगा बाकी comment करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.